हलो दोस्तों मैं हूँ संतोष कुमार और आप देखें टेकनिकल न्यूस का आश्टेंडी चनल इस चनल पे आप सभी का स्वागत है तो दोस्तों आज का जो वीडियो होई ये टेक रिलेटेड नहीं है मैं कुछ छोटे बेसिक फिटनेस रिलेटेड एसो स्रीस को पर्चेज क ताकि मैं कोई नहीं वीडियो प्लड़ करूँ तुरंत आप तक नुर्शिवेशन आ जाए तो चलिए देखते हैं तो दोस्तों आप यहां पर चार अलगलब प्रोड़्स को देख परें इनको एक एक करके देखते हैं पहले यह जो फर्स्ट और यह जो सेकेंड इन दोनों के बारे में देखते हैं तो इन दोनों का जो परपस है एक है यह दोनों भी नीप एड़े घुटनों में यूज करने के लिए अब इस चीज को देखते हैं तो यहाँ पे आप इसका कलर देख सकते हैं यह बलू कलर का है इसमें दूसरे कलर के आप्सेंस भी है यहाँ पे आप इसका ब्रांड नेम भी देख सकते हैं, यह rubber like material है, यह soft भी है, durable भी है, अब इसका dimension देखते हैं, तो यह length 20 cm है, width 20 cm है, और यह lightweight भी है, travel mate है, आप इसको easily कहीं पे भी carry कर सकते हैं, कहीं भी अच्छे तरह से store भी कर सकते हैं, यहाँ पे आप इसका shape भी देख पर हैं, और बीच में देखें, एक circular shape इसको साइफ दिया गया है, यहाँ पे छोटा सा bump दिया गया है, easily आप अपने knee को यहाँ पे place कर सकते हैं, तो इसको मैं side में रखता हूँ, अब इस चीज़ को देखते हैं, यहाँ पे आप इसका color देख सकते हैं, ये black color की है, इसमें 2 pieces दिया गया है, जैसे कि मैं इसको यह यहां पे open करता हूँ, आप देख सकते हैं इन दोनों पीसे को, एक जो है left knee के लिए, दूसरा जो है right knee के लिए, और यहां पे आप इसका material भी देख सकते हैं, यह rubber light material है, यह दोनों भी, और यह दोनों भी soft है, और यहां पे इन दोनों knee pad के अंदर आप देख सकते हैं, जो shape है करो शेप जैसा दिया गया है यहाँ पे भी आप देख सकते हैं जब आप अपने नीमे इसको फिट करते हैं तो वहाँ पे प्रपर ग्रिपान के लिए इस तरह शेप दिया गया है और परफेट अब इन दोनों नीप पैड का जो आवस्यकता जो परपस है उसको देखते हैं तो अगर आप कुछ योगा, एक्सराइज, वर्कॉट्स करें और रिपेरिंग वर्क्स करें जैसे कि मेकानिकल वर्क हो, एलेक्रिकल वर्क, डिलिंग वर्क, कारपेंटरी वर्क, कार वर्क करें तो कुछ सिट्वेसंस पे आप जब किसी भी फ्लोर या सर्फेस के ऊपर बैठते हैं, बहुत देर तक वो काम करते हैं, तो उस वक्त आपके बॉड़ी के कुछ पार्ट्स जैसे की नी, एल्बो, रिस्ट, एंकिल, इस तरह के जो जॉइंट से वहाँ पे भी महसूस करेंगे, जिसके वज़े से वह काम भी आप ठीक से करने ही पाएंगे, और इस तरह के प्रॉब्लम को दूर करने के लिए, छुटकर आपाने के लिए, आप इन चीजों को यूज़ कर सकते हैं, अब इन दोनों चीज़ को देखते हैं, तो यह दोनों भी गलोब से होटेली के लिए यान की पाम के लिए, तो पहले इसको देखते हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, दो पीसेस दिया गया है, एक लेफ्ट के लिए, दूसरा राइट के लिए, तो इसको हम यहाँ पे पहन के भी देखते हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इन दोनों पार्म रिष्ट ग्लोब्स को इस तरब देखिए यहाँ पे एक सॉल्डर प्रोस डिजैन दिया गया है और इस तरब भी आप देख सकते हैं एक सॉल्डर प्रोस डिजैन दिया गया है इन दोनों का जो material है, यहाँ पर यह पॉलिष्टर material है, इन दोनों का जो color है, blue color के हैं, यह दोनों, आपका जो daily activities है, वो ज्यादा तर आप इन दोनों हतिली के साथ ही depend होते हैं, ज्यादा तर आप daily लिखते हैं, टाइपिंग करते हैं, पानी का bucket को lift करते हैं, heavy bags को lift करते हैं, तो कभी कभी आपके होथिली में थोड़ा मोज, जलन, दर्द महसुस करते हैं तो उस तरह के काम करते वक्त आप इनको पहन के वहाँ पे एक सपोट के तरह यूज कर सकते हैं तो अब इन दोनों को मैं यहां से निकाल देता हूँ अब जो दूसरे सेटे जो ग्लोब से उसको देखते हैं तो यहां पे आप इन दोनों ग्लोब्स को देख सकते हैं इसको फिंगर कट हाफ ग्लोब्स भी कहते हैं और इन दोनों का जो मेटिरल है यह पॉलिष्ट मेटिरल से बना हुआ है इनका जो color है, gray color है, आप इसको cycling करते वक्त यूज कर सकते हैं, आप इसको winter season में भी यूज कर सकते हैं, आप इसको kाम करते वक्त palm support के तरह भी यूज कर सकते हैं, ये दोनों भी anti-skid है, जो चीज़े आपके हाथ से ज्यादा तर फिसल जाते हैं, slip होते हैं, उस वक्त भी अगर आप इस channel पे नए, तो नीचे जो subscribe अटने उसे भी फ्रस कर दीजिए, पास में जो घंटी बटने, bell icon उसे भी दबा दीजिए, ताकि मैं कोई नई वीडियो upload करू, तुरंत आप तक notification आजाए, अगर आप कुछ comment करना चाते हैं, तो नीचे comment section में comment भी कर सकते हैं, तो